आज जो है वो हम स्प्लीनिक टेक्निक देखेंगे। स्प्लीन को अल्ट्रासाउंड में किस तरीके से जो है वो स्कैन किया जाता है। The ultrasound examination of the spleen is better perform in a fasting patient. अब हम अल्ट्रासाउंड कर रहे हों तो ज़्यादा अच्छा जो है वो कब हमें स्कैन मिलेगा, जब पेशेंट फास्टिंग में हो। पेशेंट जो है वो टेन टू ट्वेल्व या फोर्टीन आवर्स की जो है वो फास्टिंग में हो तो फिर जो है वो हमें स्कैन अच्छा मिलेगा। इन सुपाइन और राइट लेटरल पोजीशन, हमें किस तरीके की पोजीशन चाहिए, सुपाइन पोजीशन हो, पेशेंट का जो हेड है वो ऊपर छत की तरफ हो, ठीक है। यूजिंग इंटरकोस्टल, इंटरकोस्टल हम अप, अपनी रखेंगे पोजीशन जो है वो दो रिब्स के दरमियान। इंटरकोस्टल पोजीशन पिछले वीडियोस में भी जो है वो डिफाइन कर चुकी हूँ, सब कोस्टल, इंटरकोस्टल, सुपाइन पोजीशन, ये पोजीशंस जो है मैंने पिछली वीडियोस में भी अपनी डिफाइन की हैं। फिर बता देती हूँ, intercostal between the ribs, between the two ribs, दो रिब्स के दरमियान जो है वो रखते हैं प्रॉप को अपनी। अप्रोच जो हम रखेंगे अपनी, सही है, इंटरकोस्टल अप्रोच। और फिर हम जो है वो अपना ट्रांसड्यूसर जो लेंगे वो कौन सी फ्रिक्वेंसी का ले रहे हैं, ये three point five to five mega hertz का ट्रांसड्यूसर प्रॉप यूज़ करेंगे हम इसके लिए। Due to high position of this organ covered by a ribs, अच्छा ये जो है वो कब आ, हमारा जो स्प्लीन है वो कवर्ड होता है रिब्स से। Inviting the patient to take deep breath could be useful. अच्छा इसके लिए जो है हम बोलेंगे कि पेशेंट को थोड़ा डीप ब्रेथ करें, तो गहरी सांस लेंगे तो उससे जो है वो थोड़ा हमें अच्छा दिखाई देगा। यहाँ पर अच्छा ये भी देख लें आप, इसका थोड़ा टेक्सचर, ये स्प्लीन यहाँ पर जो है वो दिखाई दे रही है। अच्छा करेक्टरिस्टिक्स, अच्छा साइज़ की बात करें तो साइज़ हमने पिछली वीडियो में भी अपने देखा था कि nine to twelve centimetre long लेंगे और थिकनेस जो है हम इसकी सिक्स सेंटीमीटर तक लेंगे। अच्छा इकोजेनेसिटी अगर हम देखें तो थोड़ा जो है वो किडनी इससे कम ब्राइट होगी, लीवर भी इससे कम ब्राइट होगा, पेंक्रियाज इससे थोड़ा ब्राइट दिखेगा। इको टेक्सचर की बात करें तो होमोजीनस, जैसे हमने लीवर में देखा था इसी तरह का जो है होमोजीनस हमें जो है वो दिखाई देगा। सरफेस इसकी स्मूथ शेप क्रीसेंट दिखाई देगी, वही चांद की तरह और स्मूथ दिखाई देगी, ठीक है। स्प्लेनिक पेंक्रियाज की पेरेन्काइमा की बात करें, इसके टिश्यूज़ की बात करें तो नॉर्मल जो हमें दिखेंगे, नॉर्मल स्कैन में नॉर्मल स्प्लीन जो हमें दिखेगी वो किस तरीके की दिखेगी, उसके जो पेरेन्काइमा है वो होमोजीनस दिखेंगे, यूनिफॉर्म में दिखेंगे, मतलब एक जैसे दिखेंगे और बिल्कुल। इकोजेनेसिटी जो है वो इसकी थोड़ी सी ग्रेटर होगी। अभी पीछे स्लाइड में भी हमने देखा कि लिवर इससे थोड़ा सा जो है हमें कम ब्राइट दिखेगा, ये थोड़ी जो है इसकी इकोजेनेसिटी थोड़ी सी ज़्यादा होगी जो लिवर के पेरेन्काइमा होते हैं उनसे, लेकिन होंगे होमोजीनस जैसे लिवर के हमने देखे थे। अच्छा स्प्लेनिक क्लेफ्ट, अगर कोई क्लेफ्ट आ जाए, ये देख रहे हैं आप इसमें, ये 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 क्लेफ्ट। तो ये किस तरीके का होगा? ये हमें जो है वो मिमिक करेगा मतलब इस तरीके का दिखाई देगा जैसे कोई ट्रॉमा हो गया, कोई इंजरी हो गई जिसकी वजह से जो है वो इस, ये तो उसकी तरीके से जो है उसका मिमिक करता है। लेकिन ये क्लेफ्ट जो है वो एम्ब्रियोलॉजिकल डेवलपमेंट में जो है वो ज़्यादातर हो जाते हैं कि जब डेवलपमेंट हो रही होती है फीटल डेवलपमेंट हो रही होती है तो कुछ जो है वो कम्प्लीटली फ्यूज़ जो है वो कुछ चीज़ें नहीं हो पाती। यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि splenic bulbs lobules fail to complete fuse fuse. तो कुछ जो है वो चीज़ें क्या नहीं हो पाती, फ्यूज़ नहीं हो पाती, जुड़ नहीं पाती, लॉब्स जो है वो फेल हो जाते हैं कम्प्लीटली फ्यूज़ होने से, जुड़ने से। तो इस वजह से जो है ये आ जाता है, ये कोई बहुत बड़ा जो है वो इशू नहीं होता। इसके बाद जो है वो पैथोलॉजीज़ देख लेंगे तो ये एक एक करके सारी पैथोलॉजीज़ हम पढ़ेंगे, ट्रॉमा पढ़ेंगे, स्प्लीनोमेगैली है, हाइपर स्प्लेनिज्म है, स्प्लीनिक सिस्ट भी देख लेंगे, स्प्लीनिक एब्सेसिस भी देखेंगे, स्प्लीनिक इन्फॉक्शन भी देखेंगे। तो ट्रामा पहले है तो ट्रामा की बात कर लेते हैं। यहाँ पर जो है वो डिग्रीज़ के हिसाब से ट्रामा को दिखाया हुआ है। कोई आपको जो है वो इंजरी हुई है, फर्स्ट जो है वो यहाँ पर फर्स्ट डिग्री ग्रेड वन का जो है वो हमें ट्रामा दिखाया हुआ है। ग्रेड वन में बस इतना थोड़ा सा ही जो है वो आ, हमें दिखने को मिल रहा है। अगर जो है वो हम ये देखें ग्रेड टू का, ग्रेड टू अगर ट्रॉमा देखें तो इसमें जो है वो थोड़ा ज़्यादा हमें दिख रहा है। अच्छा, इसमें जो लिखा हुआ है वो इतना स्मॉल है, इतना छोटा है कि मुझे जो है वो दिखाई नहीं दे रहा है कि लिखा हुआ क्या है। आपको दिखे तो आप लोग जो है वो पढ़ लीजिएगा। हम्म। मैं डिग्रीज़ बता देती हूँ, डिग्रीज़ दिखा दी हूँ कि ये थर्ड डिग्री है तो इसमें ये देखें थर्ड डिग्री के अंदर अच्छे खासे जो है, और फोर्थ डिग्री में जो है वो आपको तो क्रैक्स दिखेंगे पूरी टूटी हुई, और ये देखें फाइव डिग्री में तो बिल्कुल जो है वो ऐसा लग रहा है जैसे बिखर गई हो। अच्छा, दूसरा हमने देखा था स्प्लीनोमेगैली, स्प्लीनो स्प्लीन मिगैली मतलब इनलार्जमेंट, spleen इनलार्जमेंट हमें जो है वो दिखाई देगी। Splenomegaly means enlargement of spleen. अब इसके काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं क्यों जो है वो स्प्लीन बड़ी हो गई है अपने नॉर्मल साइज से। नॉर्मल साइज नाइन टू ट्वेल्व हमने देखा तो अपने नॉर्मल साइज से क्यों जो है वो बड़ी हो रही है, तो उसकी वजूहात जो है वो कुछ बताई हुई हैं यहाँ पर, जैसे कैंसर हो गया, ब्लड बेस्ड ल्यूकीमियाज हो गए, तो इन ये वजूहात हो सकती हैं कि स्प्लीन जो है वो हमारे हमें क्या दिखाई दे रही है, अपने साइज़ से बड़ी दिखाई दे रही है। उसके बाद अप्रोचेस क्या क्या अप्रोचेस हो सकती हैं स्प्लीनोमेगैली की, तो यहाँ हम देख लेते हैं। सबसे पहली तो हमें दिख रही है पोर्टल हाइपरटेंशन, सही है, पोर्टल हाइपरटेंशन जो है हमें दिखाई दे रही है, या कॉन्जेनिटल दिखाई दे रही है, सिरोसिस हो जाए या जो है वो थ्रोम्बस हो जाए, हेपेटिक पोर्टल स्प्लेनिक कोई भी जो है वो थ्रोम्बस हो गया, क्लॉट्स बन गया, उसमें खून जमा हो गया, इन्फेक्शन कोई भी बैक्टीरियल वायरल पैरासाइट फंगल कोई भी हो गया। इन्फिल्ट्रेटिव में अगर आ जाएँ तो मैलिग्नेंट और नॉन मैलिग्नेंट हो सकते हैं, कैंसरस और नॉन कैंसरस दोनों हो सकते हैं, जिसकी वजह से स्प्लीन जो है वो बड़ी दिखाई देगी। इन्फेक्शन हो गया तो स्प्लीन बड़ी दिखाई देगी। हाई पोर्टल हाइपरटेंशन हो गई, स्प्लीन बड़ी दिखाई देगी। इन्फ्लामेटरी, कुछ भी इन्फ्लामेशन हो गई कोई, तो इन्फ्लामेशन में भी क्या दिखाई देगी, स्प्लीनोमेगैली, स्प्लीन बड़ी दिखाई देगी। ब्लड इसमें एबनॉर्मलिटीज़ में अगर देखें तो हीमेटोलाइटिक डिजीज़, वो डिजीज़ जिसमें जो है हमें क्या दिख रहे हैं, रेड सेल्स जो हैं वो कम होते हुए दिख रहे हैं, मरते हुए दिखाई दे रहे हैं। हेमेटोलाइटिक, हिम, हीमो मतलब ब्लड और लाइटिक मतलब टूटा हुआ या टूट जाना। तो सिकल सेल एनीमियाज है, थैलीसीमियाज हैं, कोजनाइटल हो गई कोई, तो इस तरीके की जो है वो डिजीज़ में क्या दिखाई देगी, स्प्लीनोमेगैली दिखाई देगी। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो है वो रेड सेल्स बनाने के लिए और मेहनत करना शुरू कर देगी ना, अगर कॉन्जेनाइटल फीटल डेवलपमेंट हो रही है और फिर जो है उसको कोई इस तरीके की कोई डिजीज़ है तो क्या करेगी स्प्लीन, ज़्यादा बनाना शुरू करेगी, उसकी वजह से उससे ज़्यादा वर्क करने की वजह से वो बड़ी हो जाएगी, स्प्लीनोमेगैली हो जाएगी उसमें। इसी तरीके से कोई कैंसर हो गया, कैंसर में क्या होता है, सेल डिवाइड होने शुरू हो जाते हैं, ज़्यादा एबनॉर्मल एबनॉर्मल जो है वो डिवीजन शुरू होती है, तो उसकी वजह से एबनॉर्मल डिवीजन ज़्यादा हो गई, सेल ज़्यादा बढ़े जा रहे हैं, बढ़े जा रहे हैं, बढ़े जा रहे हैं, तो स्प्लीन बड़ी दिखाई देगी हमें। ठीक है, इन्फ्लामेशन हो गई है कोई, स्प्लीन बड़ी दिखाई देगी, कोई इन्फेक्शन हो गया है कोई, स्प्लीन जो है वो बड़ी हो जाएगी। इन्फेक्शन के अंदर जो है वो क्या करेगी कि लिम्फोसाइट बनाना शुरू कर देगी। क्यों? क्योंकि जो है उसको उन पैथोजेंस को मारना है, तो उसके लिए वो ज़्यादा हार्ड वर्क करेगी, हार्ड वर्क करेगी, बड़ी हो जाएगी। तो इस ये जो है वो चीज़ें हैं जिससे स्प्लीन जो है वो क्या दिखाई देगी हमें, इनलार्ज दिखाई देगी। हाइपर स्प्लीनिज्म, ये भी वही है, हाइपर मीन ज़्यादा बड़ा और स्प्लीनिज्म स्प्लीन, ठीक है, तो इसमें भी क्या देख रहे हैं, स्प्लीन इनलार्जमेंट दिखाई देगी। Deficiency of one or more blood cells, अब इसमें क्या होगा कि डेफिशिएंसीज हो जाएंगी कुछ एक या एक से ज़्यादा ब्लड सेल्स की। किस तरीके कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे एनीमियाज हो सकते हैं, ठीक है, एनीमियाज मतलब उसमें जो है वो हमें क्या मिलेगी, अपने हमारे ब्लड सेल्स जो हैं वो उनकी शेप वगैरह ख़राब मिलेगी। ल्यूकोपीनिया, ल्यूकोसाइट्स की बहुत कमी हो जाएगी। थ्रोम्बोसाइटोपिनिया, थ्रोम्बोसाइट्स बहुत कम हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वाली जो चीज़ें हैं उन उनकी डेफिशिएंसीज की वजह से हाइपर स्प्लीनिज्म हो जाएगा। Bone marrow hyperplasia, bone marrow में जो है वो क्या होगी, हाइपरप्लेजिया हो जाएगा। बोन मेरो के जो सेल्स हैं वो ज़्यादा डिवाइड होना शुरू हो जाएंगे, हाइपरप्लेजिया हो गया, ज़्यादा हो गए। हाइपरप्लेजिया का मतलब है सेल्स का बार बार जो है वो मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, उनका साइज़ बड़ा हो जाना, उनकी मल्टीप्लिकेशन बढ़ जाना। Hyper splenism can be characterize, अच्छा इसको कैरेक्टराइज कैसे करेंगे, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी में एडियोपैथिक है, हमें पता ही नहीं है वजह कि प्राइमरी कब होती है। सेकेंडरी में जो कॉजेज है वो इन्फेक्शन है, पोर्टल वेन हाइपरटेंशन बताई हुई है। उसके बाद स्प्लेनिक सिस्ट पर आ जाएं तो सिस्ट जो है हमें वही एनिकोइक दिखाई देगी और सिस्ट में हमेशा हमें जो है वो क्या दिखाई देता है, इंक्रीज थ्रू ट्रांसमिशन दिखाई देती है, वही दिखाई देगी। और ये हो किसकी वजह से सकती है, स्प्लेनिक सिस्ट किसी भी ट्रॉमा की वजह से हो सकती है, सही है।
एब्सेसिस वही पस हो जाना, जब पस पड़ जाएगी तो अच्छा खैर ये जो है वो रेयर है, स्प्लीनिक एब्सेसिस are rare, यहाँ लिखा हुआ भी है, ये जो है ना थोड़ी रेयर है। तो splenic abscesses is walled off infection within the spleen, spleen में जो है वो हो जाता। अच्छा ट्रॉमा किस वजह से हो रहा है? ये ट्रॉमा की वजह से, कोई भी ट्रॉमा हो गया, ये इम्यूनोसप्रेसेंस मतलब हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो सप्रेस्ड हो गया, वो जो है वो वो कम हो गया, उसने उसकी जो है वो कुव्वत मुदाफ़त जो है वो कम हो गई है, ठीक है। और and infections are the primary risk factor developing, जाहिर सी बात है इन्फेक्शन तो हो गई, इन्फेक्शन होगा तो पस होगी, तो primary risk factor developing splenic abscesses, जो इन्फेक्शन है वो तो प्राइमरी रिस्क फैक्टर है ही कि स्प्लीनिक एब्सेसिस हो जाए, कि स्प्लीन में पस हो जाए, वो तो ज़्यादातर जो है वो क्या कहते हैं, वैसे तो ये रेयर है लेकिन अगर हो तो ज़्यादातर चांसेस जो हैं वो किसके हैं, इन्फेक्शन के हैं, ट्रामा के भी हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट्स के भी हैं, लेकिन जो है प्राइमरी रिस्क जो है हमारे पास क्या मिलेगा, इन्फेक्शन का मिलेगा, इन्फेक्शन होगा पस होगी। उसके बाद जो है वो स्प्लीनिक इन्फार्क्शन है। इन्फार्क्शन का मतलब जो है वो क्या है कि कहीं पर ब्लड की सप्लाई का रुक जाना, तो spleen infarction is the death of tissue, necrosis हो जाएगी, स्प्लीन के टिश्यूज मरने लगेंगे due to blockage in blood flow, blood flow का ब्लॉकेज हो रहा है यहाँ पर, ब्लड जो है वो फ्लो ही नहीं यहाँ पर मिल ही नहीं रहा स्प्लीन को, ठीक है, सही से जिस जिस जगह को स्प्लीन के किस टिश्यूज़ को ब्लड मिलना बंद हो जाएगा किसी वजह से, ब्लॉकेज हो जाएगी ब्लड फ्लो की, तो वो क्या होगा, ब्लड फ्लो नहीं मिलना, वो जो है वो मरना शुरू हो जाएंगे टिश्यूज़, उनकी नेक्रोसिस हो जाएगी। तो जो है वो किस वजह से, मोस्ट कॉमन कॉज क्या हो सकती है स्प्लीनिक इन्फार्क्शन की, हेमेटोलॉजिकल डिजीज़, कोई भी जो है वो हमें का हेमेटोलॉजिकल डिजीज़ हो जाए, हेमेटोलॉजिकल डिजीज़ से मुराद ब्लड की कोई भी disease, haematological, haemato blood, so haematological कोई डिजीज़ हो रही है, ब्लड की कोई डिजीज़ हो या जो है हमें क्या हो जाए थ्रोम्बो एम्बोलिज्म, मतलब यहाँ पर जो है वो क्या होगा, किसी कोई ब्लड क्लॉट जो है वो आपका आकर फंस जाएगा किसी जगह पर, तो वहाँ पर जो है वो ब्लॉकेज हो जाएगी किसकी, ब्लड की। जब ब्लड की ब्लॉकेज हो जाएगी किसी क्लॉट के फंसने की वजह से, तो फिर जो है वो इन्फेक्शन शुरू हो जाएगी, वहाँ पर ब्लड सप्लाई बंद हो जाएगी, ब्लड सप्लाई बंद हुई और जो है वो टिश्यूज़ मरने शुरू हो जाएंगे, टिश्यूज़ को मिली नहीं सप्लाई, ब्लड नहीं मिलेगा, ब्लड सप्लाई रुक जाएगी, टिश्यूज़ नेक्रोसिस की तरफ चले जाएंगे। ये हमारी लास्ट स्लाइड थी। स्प्लीन आज कंप्लीट हो गया हमारा।